जैसे जैसे उत्तर प्रदेश के चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, इस्तीफे का दौर भी शुरू हो चुका है। और आलम यह है कि प्रतिपक्ष में बैठे कुछ नेताओं ने तो दावा तक ठोक डाला कि बस आगे आगे देखते जाइए कितने मंत्री, कितने विधायक इस्तीफा देंगे। हाल ही में जैसे ही चुनाव की तारीख तय हुई, उत्तर प्रदेश के अंदर सियासी भूचाल आ गया। इस भूचाल में न जाने कितने नेता लोगों ने अपने आप को सिक्योर करने के लिए दूसरी पार्टी ज्वाइन कर ली। ताज़ा मामला देखा जाए तो स्वामी प्रसाद मौर्य, जो कि योगी सरकार में मंत्री थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने के बाद में ही जिस तरीके से सरकार के खिलाफ वह बोले, उससे हर कोई देखता रह गया। दरअसल जिस दिन तारीख का ऐलान हुआ चुनाव की, अगले ही दिन स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस्तीफा दे दिया। स्वामी प्रसाद मौर्य बसपा से भाजपा में आए थे और कैबिनेट मंत्री बने थे। इतना ही नहीं, उन्होंने इस्तीफा देते ही सपा प्रमुख अखिलेश यादव से मिलकर सपा में अपनी जगह बनाई। सपा ज्वाइन करने के साथ साथ उन्होंने ये भी कह डाला कि वहाँ पर हमारा शोषण होता था। इतना ही नहीं, स्वामी प्रसाद मौर्य के बाद वन मंत्री दारा सिंह चौहान ने भी इस्तीफा दे दिया है। दारा सिंह भी सपा के नेताओं से संपर्क में हैं और माना यह जा रहा है कि बीजेपी के तकरीबन आधा दर्जन से अधिक मंत्री और विधायक सपा ज्वाइन कर सकते हैं। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के पूर्व कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि रोजाना राज्य के योगी आदित्यनाथ सरकार के एक दो मंत्री इस्तीफा देंगे और 20 जनवरी तक ये आंकड़ा 18 तक पहुंच जाएगा, यानी कि डेढ़ दर्जन। राजभर ने यहाँ श्रम मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य और वन मंत्री दारा सिंह चौहान के इस्तीफे का स्वागत करते हुए कहा कि वर्ष 2017 में सरकार में शामिल होने के कुछ ही समय बाद मैंने दलितों, पिछड़ों तथा समाज के अन्य वंचित वर्गों के प्रति भाजपा की असंवेदनशीलता भांप ली थी, लेकिन इन लोगों ने इतने दिन तक इंतज़ार किया और अब कोई उम्मीद बाकी नहीं रहने पर वे भी इस्तीफा दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश का अगला विधानसभा चुनाव समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन कर लड़ने जा रहे राजभर ने एक टीवी चैनल के कार्यक्रम में दावा करते हुए कहा कि भाजपा मंत्रिमंडल में एक दो विकेट रोजाना गिरेंगे और 20 जनवरी तक ये संख्या डेढ़ दर्जन तक पहुंच जाएगी। राजभर की पार्टी ने उत्तर प्रदेश का पिछला विधानसभा चुनाव भाजपा के साथ मिलकर लड़ा था और उसमें चार सीटों पर जीत हासिल की थी। राजभर गाजीपुर की जहूराबाद सीट से विधायक बने थे और उन्हें भाजपा नीत सरकार में पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री बनाया गया था। हालांकि उन्होंने वर्ष 2019 में भाजपा से नाता तोड़ लिया था। प्रदेश के डेढ़ दर्जन मंत्रियों के इस्तीफे देने संबंधित अपने दावे के आधार के बारे में पूछे जाने पर राजभर ने कहा, जब यह होगा तब सभी को मालूम हो जाएगा, मैं अभी किसी का नाम क्यों लूं। वहीं गौरतलब है कि प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार में श्रम मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने मंगलवार को इस्तीफा दे दिया था और अखिलेश यादव से मिलकर सपा ज्वाइन कर ली थी। ठीक इसके एक दिन बाद यानी बुधवार को वन मंत्री दारा सिंह चौहान ने भी त्यागपत्र दे दिया। पार्टी के कई विधायक भी इस्तीफा दे चुके हैं। ओम प्रकाश राजभर के बाद मौर्य और चौहान के अलग होने को भाजपा के लिए एक करारा झटका माना जा रहा है। वहीं मौर्य को फिर से समझाने की कोशिश भी की जा रही है। इसको लेकर उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने भी कमान संभाल रखी है, मगर जिस तरीके से स्वामी प्रसाद मौर्य ने इस्तीफा दिया है, सरकार के खिलाफ जोरदार भाषण दिया, उसके बाद सपा प्रमुख अखिलेश यादव से मिले हैं, इससे कहीं ना कहीं साफ साबित हो रहा है कि केशव प्रसाद मौर्य स्वामी प्रसाद मौर्य से बात करने में सफल नहीं हो पाए हैं और स्वामी प्रसाद मौर्य के जाने से कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा झटका बीजेपी को लगा है। अब बीजेपी इसको कैसे संभालेगी ये कहना मुश्किल है। लगातार बीजेपी पर अटैक पर अटैक हो जा रहे हैं यूपी के अंदर। खुद मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री यानी कि योगी आदित्यनाथ और केशव प्रसाद मौर्य के बीच भी तनी हुई है। इसको कंट्रोल करने के लिए तमाम बीजेपी के बड़े आलाकमान नेता लगे हुए हैं। माना यह जा रहा है कि योगी के चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा, लेकिन नरेंद्र मोदी ने आकर जिस तरीके से अपनी बात रखी उससे कहीं ना कहीं योगी का नाम साइड में हो गया और फिर से एक बार यही कहा गया कि चुनाव नरेंद्र मोदी के चेहरे पर ही लड़ा जाएगा। अब सबसे बड़ी बात यह है कि चुनाव होने हैं, क्या रणनीति रहेगी बीजेपी की, क्या रणनीति रहेगी सपा की, क्योंकि सपा इस समय बहुत भारी पड़ रही है।